अगर आपके पास मिट्टी की कमी है और आपने प्लांट्स ले लिया है तो आप इसको गमलों में अब कैसे रिपोर्ट करेंगे, वही तरीका मैं आज आपको बताऊंगी। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप अच्छे होंगे। पहले आप ये फ्लावर्स देखो, ये वाले प्लांट मैंने सब सीड से ग्रो किए थे, तो ये देखो इनमें ब्लूमिंग हो रही है और कुछ में बर्ड्स आए हुए हैं, इनमें भी फ्लावर्स आएंगे। ये देखो ये भी फ्लावर्स वाला ही प्लांट है, ये मैंने ग्रो बैग में लगा रखे हैं। मेरा छत वाला जो गार्डन है वो सब वेस्ट मटेरियल से बना हुआ है। और ये एलोवेरा का फ्लावर्स मैंने आपको दिखाया था पिछले वाले वीडियो में। ये सब फ्लावर्स वाले प्लांट हैं, तो इन ग्रो बैग में कुछ बोटल्स में मैंने लगा रखा है। और ये जो गमले रखे हैं इनको मैंने पेंट करना है। ये जो हार सिंगार है अभी इसकी पत्तियां झड़ गई हैं, क्योंकि सर्दियों में कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनकी पत्तियां ऐसे मुरझा जाती हैं। ये गुलदाउदी को मैंने कटिंग से लगाया था, ये भी मैंने कटिंग से लगाया था। ये गुड़हल का प्लांट है। तो ये सब मेरे टेरेस पे रखे हुए हैं। और ये यहाँ पे मैंने पत्थर चट्टा रखा हुआ है। ये बोटल्स वगैरह को कट करके मैंने इनमें भी फ्लावर्स वाले प्लांट लगा रखे हैं। ये नीचे जेड प्लांट रख रखा है। तो छत पे मेरे वही प्लांट रखे हुए हैं मैंने, जिनको धूप की ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये सब फ्लावर्स वाले प्लांट जो आप देख रहे हो ये सब मैंने शीट से ही लगाए थे। तो कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिनको हम सीड से ग्रो कर सकते हैं। गर्मियों के भी प्लांट होते हैं और ये सर्दियों के सीजनल प्लांट भी होते हैं। ये देखो इनमें ये डहेलिया का प्लांट है और इसमें बहुत सारे फ्लावर्स आए हुए हैं। और ये देखो इसमें भी फ्लावर्स आए हुए हैं, ये भी फ्लावर्स वाला ही प्लांट है। ये सब फ्लावर्स वाले प्लांट है। देखो छोटे छोटे फ्लावर्स निकलने आने शुरू हो गए हैं। तो मैं क्या करूँगी अब, ये वाला जो प्लांट आप देख रहे हो ये है फाइकस, इसको Starficus बोलते हैं। मेरे को ये नर्सरी वाले भैया ने सत्तर रुपये का दिया है और इसको मेरे को repot करना था। तो मेरे पास मिट्टी तो है, बट आपको मैं ये दिखा रही हूँ कि अगर हमारे पास मिट्टी की कमी हो तो बिना मिट्टी के, यानी बिल्कुल थोड़ी सी मिट्टी से हम अपना प्लांट्स लगा सकते हैं। ये है मेरे पास गमला, ये थोड़ा टूटा हुआ है बट फिर भी इसमें प्लांट लग जाएगा। ये बड़ा गमला है, इसमें काफ़ी सारी मिट्टी है, तो इस मिट्टी को मैं निकाल लेती हूँ। तो गमला तो मैंने खाली कर लिया है और इसमें अब हम प्लांट को repot करेंगे और कैसे repot करेंगे वही मैं आपको आज दिखा रही हूँ, तो वीडियो को देखते रहना। तो ये है मेरा प्लांट Starficus, ये सत्तर रुपये का मिला है मुझे और ये सीजनल प्लांट है, मतलब ये गर्मियों वाला प्लांट है और ये सदाबहार है, हमेशा ऐसा कि ऐसा रहता है। तो अगर आपके पास मिट्टी की कमी है तो आप भी प्लांट लगा सकते हैं। हम अपने घर में जो भी कचरा निकलता है, यानी जो किचन वेस्ट से निकलता है, उसका यूज़ हम कर सकते हैं। ना हमें खाद की ज़रूरत होएगी, ना हमें कंपोस्ट वगैरह कहीं से लाने की ज़रूरत होएगी। मैं तो किचन वेस्ट से खाद भी बना लेती हूँ और ऐसे अपने गमले भर के उसमें प्लांट्स लगा भी देती हूँ। तो मैंने ये सारा इसमें लगा दिया। आपके पास अगर सूखे पत्ते वगैरह हों तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। तो ये मैंने गमला इतना भर लिया है, कुछ थोड़ी सी इसमें मिट्टी मिला ली। और अब हमें क्या करना है, ये जो प्लांट्स है इसकी थोड़ी बहुत मिट्टी हटा ली थी मैंने और इसको ऐसे के ऐसे रख के आपको बस थोड़ी सी मिट्टी और डाल देनी है। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैं तो अपने गमले ऐसे ही भरती हूँ मिट्टी से और कुछ वेस्ट चीज़ों से, यानी गार्डन में जो पत्ते वगैरह निकलते हैं उन, उनको भी यूज़ कर सकते हैं हम। और किचन वेस्ट से जो हमारे छिलके वगैरह होते हैं फ्रूट्स के, वेजिटेबल्स के, उनका यूज़ हम कर सकते हैं। ये एक तरह से हमारे पौधों के लिए नाइट्रोजन वगैरह, फास्फोरस सभी की पूर्ति कर देते हैं किचन वेस्ट वाली जो कचरा होता है वो। तो मेरा ये प्लांट लग चुका है और आपको देखो ये इतनी सारी मिट्टी मेरी बच गई। अब इस, इस मिट्टी से मैं एक और प्लांट यानी एक और गमला भर के एक और प्लांट लगा सकती हूँ। तो ये मेरी मिट्टी की बचत हो गई और ये मेरा प्लांट्स भी लग गया। तो फ्रेंड्स, मैं यही करने आई थी टेरेस पे और फिर सोचा चलो आपको अपने गार्डन भी दिखा देती हूँ जो मैंने वेस्ट से बनाया हुआ है। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर भी करना और चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Bye bye friends, thank you for watching.